WhatsApp अप users के लिए OneView feature को जारी कर रहा है इस feature से फोटो या वीडियो को receiver एक बार ही देख सकता है Users WhatsApp के नए version में इस feature को यूज कर सकते है WhatsApp के नए version को Apple App के Play Store या Google Play Store से आप डाउनलोड कर सकते है नए update के बाद WhatsApp इन आप message notification में भी बदलाव होगा WhatsApp OneView feature को कुछ टाइम से ही टेस्ट किया जा रहा था इस feature से फोटो या वीडियो देख लेने के बाद अपने आप ही गायब हो जाते हैं हलाकि इस feature की एक खामी भी है इससे आप screenshot ले के उस content को save कर सकते हैं भारत में WhatsApp का ये feature app के latest version के जरीए जारी किया जाएगा इस feature को enable करना काफी आसान है इसके लिए आपको किसी content को गायब होने वाली फोटो या वीडियो भेजने से पहले caption बार में मौजूद एक आइकॉन पर क्लिक करना होगा इस feature से भेज़ जाने वाले फोटो या वीडियो जब receiver एक पार देख लेगा तो वो chat अपने आप ही delete हो जाएगी media content user से फोटो या gallery में save नहीं होगा one view feature से भेज़ जाने वाले कोई भी content अगर किसी भी users 14 दिन तक नहीं खोले हैं तो वो अपने आप expire हो जाएगा इसको screenshot लेकर भी आप save कर सकते हैं WhatsApp इस feature को September 2020 से ही test कर रहा है इस ताल इसके बीटा टेस्टिंग को भी Android और iOS के जरीए उतारा गया है कुछ users के लिए इस feature को पिछले महीने ही लाया गया थे